नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में अगर आप white fly control कर रहे हो, अगर आपकी स्ट्रैटेजी white fly control करने की है तो आपके स्ट्रैटेजी में sumiprempt नाम का कीटनाशक होना ही चाहिए। और वो क्यों होना चाहिए आपके स्ट्रेटजी में, इसका जवाब मैं आज आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। साथ में sumiprempt के इस वीडियो में आपको कंटेंट, मोड ऑफ एक्शन, ये कौन कौन से कीटक पर काम करता है, ये कौन कौन सी फसलों में इस्तेमाल किया जाता है, इसका कॉम्बिनेशन हमें कैसे बनाना चाहिए, इसकी कीमत और डोज कितनी है, और इसके साथ होगी आज की खास बात। तो मैं हूँ दिव्यराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं sumiprempt के कंटेंट से। तो sumiprempt में pyriproxifen पाँच प्रतिशत और fenpropathrin पंद्रह प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में आता है। तो अब इसकी मोड ऑफ एक्शन हम जानते हैं। तो मोड ऑफ एक्शन इसके दो कंटेंट होने से दो मोड ऑफ एक्शन है। तो पहले हम pyriproxifen की मोड ऑफ एक्शन जानते हैं। तो pyriproxifen पायरिडाइन ग्रुप का सिस्टेमिक insecticide है जो प्लांट सिस्टम में एंटर करके हमारे कीटकों को अच्छी तरीके से मारता है। pyriproxifen को हम आईजीआर भी कहते हैं। ये हमने लेनो के वीडियो में भी जाना था, लेनो में भी pyriproxifen नामक ही कंटेंट है। तो आईजीआर का मतलब क्या होता है, insect ग्रोथ रेगुलेटर, जो insect की ग्रोथ को रेगुलेट करता है। मतलब देखो, अंडे अगर मादा अंडे देती है तो उसमें से कीटक ही नहीं निकलने देता है और जो कीटकों को वो नपुंसक बनाने का भी काम करता है। इससे सिर्फ जो प्रौढ़ अवस्था वाले कीटक होते हैं वो कंट्रोल नहीं होते, लेकिन यहाँ पे sumiprempt में कॉन्टैक्ट insecticide के साथ कॉम्बिनेशन करके वो भी कमी यहाँ पे इन्होंने दूर कर दी है। तो ये ऑलराउंड insecticide बन चुका है। तो ये हमने जान लिया। तो pyriproxifen में कॉन्टैक्ट एक्शन भी है, मतलब कीटक इसके संपर्क में आते ही मर भी जाते हैं। और इसमें स्टमक एक्शन भी है, मतलब कीटकों के अंदर ये जाने पर स्टमक स्टमक एक्शन दिखाने से वो कीटक मर जाते हैं। pyriproxifen में ट्रांसलेमिनार एक्शन भी है, मतलब यह पत्तियों के ऊपर से नीचे की ओर जाने की क्षमता भी अच्छी तरीके से रखता है। तो अब हम जानते हैं दूसरे कंटेंट की मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी कि fenpropathrin के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो fenpropathrin सिंथेटिक पायरिथ्राइड ग्रुप का कॉन्टैक्ट insecticide है, जो अलग से मतलब जो अलग अलग सिंथेटिक पायरिथ्राइड ग्रुप की जो insecticide काम करते हैं वैसे ही ये काम करता है। ये क्या करता है, कीटकों के नर्वस सिस्टम को डैमेज कर, कीटकों को पैरालाइज कर भुकाई मार देता है। तो जो प्रौढ़ अवस्था वाले कीटक है इस सिंथेटिक पायरिथ्राइड के कांटेक्ट में आते ही वो मर जाते हैं। fenpropathrin का ये बहुत अच्छा मुनाफा या और फ़ायदा हमें sumiprempt में मिल जाता है। तो अब हम जानते हैं कि sumiprempt किन किन insect पर, किन किन कीटकों पर अच्छी तरीके से काम करता है। तो हमने हेडिंग में भी बताया था और अभी भी बता रहे हैं कि sumiprempt white fly पे बहुत अच्छे से काम करता है, यानी कि sumiprempt की वजह से जो कीटकों की सभी अवस्था पे अच्छे से कंट्रोल हो जाता है। सुमी white fly की आप इमेज अभी स्क्रीन पर भी देख रहे हो, ये सफ़ेद रंग के छोटे छोटे कीटक होते हैं जो पत्तियों के नीचे ही चिपना पसंद करते हैं। ये इतने आलसी होते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह ज़्यादातर जाते नहीं हैं, एक ही जगह अपना जीवन बिता देते हैं। तो इसके साथ ये अपिड्स पे भी काम करता है। अपिड्स छोटे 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 आकार के पीले आकार के कीटक होते हैं, जिसकी भी इमेज आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। aphids control करने के लिए भी बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, लेकिन इससे ये भी आपको एक फ़ायदा हो सकता है। sumiprempt साथ ही में सिंथेटिक पायरेथ्रिट होने से थ्रिप्स को भी अच्छे से कंट्रोल करता है। तो जो हमारे कराटे जैसे काम करता है तो वैसे ही fenpropathrin भी थ्रिप्स पे अच्छे से काम करता है। तो fenpropathrin होने से यह रेड माइट को भी अच्छे से कंट्रोल करता है। अच्छे से यानी कि प्रिवेंटिव आप इसका बेनिफिट भी उठा सकते हो रेड माइट के लिए। तो अब हम जानते हैं कि sumiprempt हमारे किन किन फसलों में काम करता है। तो sumiprempt अंगूर, अनार, मिर्च, टमाटर, बैंगन, तरबूज, खरबूज, कपास, धान, सोयाबीन जैसी सभी फसलों में लगभग इस्तेमाल किया ही जाता है। तो sumiprempt का कॉम्बिनेशन आप किसी भी फंजीसाइड के साथ बेझिझक कर सकते हो। थोड़ा सा अदर insecticide या अदर फंजीसाइड के साथ आपको कॉम्बिनेशन करना है तो थोड़ा मिला के देखिए, अगर मिश्रण दूध की तरह नहीं फटता है तो वो मिश्रण आपके स्प्रेइंग के लिए चल जाएगा। तो अब खास बात से पहले हम जानते हैं sumiprempt के कीमत और डोज के बारे में। तो sumiprempt 200 लीटर पानी के लिए 400 मिली का आप इस्तेमाल छिड़काव के लिए कर सकते हो। 20 लीटर पानी के लिए sumiprempt आप 40 मिली का इस्तेमाल कर सकते हो और 15 लीटर पानी के लिए आप sumiprempt 30 मिली का इस्तेमाल छिड़काव के लिए कर सकते हो। तो sumiprempt एक लीटर की कीमत लगभग चौदह सौ रुपये के करीब करीब आ जाती है। अब खास बात से पहले आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करेंगे और इसके साथ आप शेयर करना भी नहीं भूलेंगे, ऐसी मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ। और हाँ, जो नए आए हैं वो भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज के खास बात में जो white fly control करने वाले किसान हैं वो एक चूकी कर देती है कि white fly नीचे पत्तियों के नीचे छुप जाती, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा कवरेज करना है वह पत्तियों के नीचे। आप ये ध्यान में रखिए कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा हमारा insecticide पत्तियों के नीचे कैसे जा सकता है, इसके लिए आप जुगाड़ लगा सकते हो। और यदि आप कोई white fly control करने ज़्यादा प्रकोप है white fly का, तो आप white fly के insecticide के साथ स्टिकर का भी इस्तेमाल इस समय कर सकते हो। तो आपको पता चल गया होगा कि हमें ज़्यादा फोकस कहाँ पे करना है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस पत्तियों के नीचे करना है। white fly के बारे में आपको ज़्यादा अधिक जानकारी चाहिए, सटीक जानकारी चाहिए, तो अभी स्क्रीन पर जो वीडियो दिखाई दे रहा है तो उसके उसके ऊपर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसमें ए टू जेड जानकारी हमने white fly के बारे में दी है। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।